पर्यावरण और प्राक्रतिक संसाधन मेन एन्वारिनमेंट और नाचुरल रिसॉर्सेश चाप्टर एट अध्याय आठ कछा बार्भी राजनीति विज्ञान हमारे इस वीडियो का विश्य राजनीति विज्ञान से संबंदित है और शीरिशक पर्यावरण और प्राक्रतिक संसाधन इस सध्याय में हम क्या अध्यान करने जा रहे हैं इसको सबते पहले थोड़ा से जानने संक्षप में पाठ के मुख बिंदु हमारे लिए क्या क्या रहेंगे पहला तो यह पर्यावरण क्या है पर्यावरण क्या है उसके हमारे लिए यह क्या माइने हैं दूसरा पर्यावरण का राजनीति विज्ञान से संबंद अर्थात राजनीति विज्ञान में पर्यावरण जैसा विशह क्यों जोड़ा गया है सामाने तरह यह तो भूगोल का विशह है या कम से कम हमारी नजर में पहली नजर में राजनीति विज्ञान का तो नहीं है तो फिर एसमें क्यों शामिल किया गया है इसको समझने की कोशिश की जाएगी इसका राजनीति से क्या लेना देना है इसे समझेंगे तीसरा बिंदू होगा पर्यावरण और भारत भारत से उसके पर्यावरण के क्या मायने रखते हैं और भारत की उसमें क्या भूमिका है चौथा पर्यावरण आंदोलन पर्यावरण संबंदी मामलों को लेकर जो आंदोलन हुए हैं विभिन जगहों में विश्मंच पर या भारती शेत्र के अंदर इनका अध्यन करेंगे और अंतिम है मूल लिवासियों के अधिकार पर्यावरण और मूल लिवासियों के अधिकार तो मुख्य रूप से इन बिंदों पर हम इस अध्याए में चर्चा करेंगे समझने की कोशिश करेंगे पर्यावरण जो शब्द है सबसे पहले तो हम यह समझे पर्यावरन ये शब्द एक एक ऐसा शब्द है जिसे हम कह सकते हैं बहु आयामी जिसके बहुत से components हैं बहुत से जिसके dimensions हैं बहु आयामी आयाम ये डायमेंशन बहुत सारे पहलू हैं और इन्ही बहुत सारे पहलू को लेकर हमें पर्यावरन को समझने के कोशिश करना है जब हम पर्यावरन की बात करते हैं तो इसके अंतरगत हम प्रदूशन प्राक्रितिक संसाधनों की कमी जलवायू परिवर्तन इनके बारे में बात करेंगे प्रदूशन प्राक्रितिक संसाधन नैचरल रिसॉर्सेस जलवायू आधी पर्यावरन में शामिल हैं वैसे तो पर्यावरन या एन्वारन्मेंट को हम बहुत तरीकों से उसका उप्योग करते हैं उधारन के लिए मेरे आसपास का माहौल एन्वारन्मेंट अच्छा नहीं है हमें एक साफ सुत्रे एन्वारन्मेंट में बच्छों का लालन पालन करना चाहिए भारत का जो राजनीतिक वातावरन है वह दिनों दिन थोड़ा दूशित होता जा रहा है सामाजिक वातावरन भारत का बहुत ही अच्छा है आदी आदी तो आप वातावरन या पर्यावरन शब्द के बहुत से माइने वैसे समझते हैं हम यहाँ पर जिस पर्यावरन की चर्चा करेंगे उसका तालुकात उन बिंदों से है जिसमें मूलत प्रदूशन प्राकृतिक संसाधन और जलवाई आदी आते हैं सामाजिक पर्यावरन राजनेतिक पर्यावरन यह हमारे इस अध्याय के विश्य से बाहर है दूसरी बात पर्यावरन का कुछ स्वरूप ही कुछ ऐसा है कि उसके कारण और उसके परिणाम दोनों वैश्विक हैं यह बहुत महत्पूर्ण बिंदू जो आपको समझना है पर्यावरन का स्वरूप यदि हम उसकी बात करें तो पर्यावरन की जब भी बात करेंगे वो हमेश्य वैश्विक स्थर पर ही उनके कारणों का अध्यान किया जा सकता है यदि हम पर्यावरन का अध्यान खेत्री स्थर पर करने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है हमारे आंकड़े, हमारे रिसर्च के परणाम ये कुछ गलत दिशा में चले जाएं ये वैश्विक स्थर पर ही होता है, ग्लोबल स्थर पर ही पर्यावरन और उसके कारण और उसके परिणाम का उचित अध्यान, समुचित अध्यान, न्याय उचित अध्यान किया जा सकता है तो स्वरूप की बात करें तो वैश्विक है तीसरी बात चूंकि पर्यावरन का स्वरूप वैश्विक है ग्लोबल है इसके कारण और इसके परणाम सब ग्लोबल हैं निश्चित रूप से पर्यावरन की जो समस्या है या पर्यावरन की जो स्थिति है उसका निराकरण भी वैश्विक इस्तर पर ही होगा तभी उसके परणाम निकलेंगे तभी उसके उचित परणाम निकलेंगे अर्थात पर्यावरन की समस्या का समाधान केवल एक शित्र केवल एक देश या केवल कुछ देशों के द्वारा नहीं किया जा सकता ये बहुत समझने की बात हूँ बढ़ती जन संख्या विकास की गलत रननीती ये जो है ये हमारे प्राकृतिक संशाधनों पर दबाओ बढ़ा रही है ये हो गया अगला बिंदु जिसका तंबंध है प्राकृतिक संशाधनों से प्रकृतिक संसाधन करत क्या है नैचुरल रिसॉर्सेथ प्रकृति के द्वारा जो कुछ हमें दिया गया है धर्ती के अंदर धर्ती पर या धर्ती के उपर इस वातावरण में धर्ती के अंदर धर्ती पर या धर्ती के उपर जो भी प्रकृति ने हमें दिया है वे प्रकृतिक संसाधन कहलाते हैं धर्ती के अंदर जैसे पेट्रोलियम प्राड़क्स हैं बहुत से मेटल्स हैं धातु आदी धर्ती पर जो जंगल वनस्पति जानवरा दी और धर्ती के ऊपर यह वायू मंडल में भी जो कुछ है चाहिए ओजोन हो चाहिए काबन हो चाहिड्रोजन ऑक्सिजन यह सब यह प्र संख्या बढ़ रही है और विकास हो रहा है उसके परणाम सुरूप इन पर दबाव पढ़ रहा है इसका ध्यन यह हमको समझना होगा इस बिंदु को ध्यान में रखना पड़ता है यदि इस समस्या का समाधान सही समय पर नहीं किया गया कौन सी समस्या प्राक्रितिक पर बढ़ते दबाव की समस्या क्योंकि जन संख्या तो बढ़ रही है क्या जन संख्या को हम रोक सकते हैं हां तो कैसे साथ ही क्या हम विकास की दिशा को कुछ मोड सकते हैं यदि हां तो कैसे और ऐसा करते हुए हम अपने परियावरन को कुछ हद तक और दूशित होने से और polluted होने से और प्रदूशित होने से बचा सकते हैं ये एक प्रयास सतत रूप से होना जरूरी है और यदि ऐसा प्रयास नहीं किया गया तो मानों सुरक्षा के साथ साथ मानों का अस्तित्व भी संकट में हैं अर्थाथ राजनीत शास्त्र में इस विशय को जोडने के पीछे तर्क ये है कि इसका संबन्द मानों के अस्तित्व से जुड़ा हुआ है मानो सब्भिता के अस्तित्व से जुड़ा हुआ है और इस सब्भिता के अस्तित्व को यदि हमें बचाय रखना है तो हमें विश्विस्तर पर इस पर कारवाई करनी पड़ेगी और इसलिए विश्विस्तर पर जब कोई बात होती है तो वो राजनीती विज्ञान का हिस्सा हो जाता है उसमें अंतराश्टी राजनीती आ जाती है इसलिए इस विशे को राजनीती विज्ञान में लिया गया है चुकि इस विशे का स्वरूप इस अध्याय का स्वरूप पर्यावरन का स्वरूप वैश्विक स्तर पर ही होता है उसका अध्यान उसका निराकरण कारण वैश्विक ही होता है इसका समाधान भी वैश्विक स्तर पर ही संभव हो पाएगा और यदि वैश्विक इस्तर पर संभख है तो वो तभी जब अंतर राश्ट्री मद्दा मानते हुए विबिन देश इसके साथ जुड़ें और जब विबिन देश जुड़ते हैं तो अंतर राश्ट्री राजनीती इसमें शामिल होती है अंतर राश्ट्री राजनीती का इसमें दखल होता है और इसलिए ये विशे राजनीती विग्यान का विशे बन जाता है इस अध्याय में हम पर्यावरन का खत्रा जानेंगे और इसके साथ साथ जैसा हमें ने कहा विविन बिंदों को लेते हुए हम अंट में मूल निवासियों के अधिकारों की बात करेंगे मूल निवासियों के अधिकार से हमारा क्या तादपर है इसको भी समझने की कोशिश करेंगा तो आगे बढ़ने से पहले हम जाने कि विश्व की राजनीत में पर्यावरण की चिंताकिर क्यों हो गई आखिर क्यों यह मुद्दा इतना आहम हो गया है कि हमारे एक अध्याय के रूप में हमारे विश्व में शामिल है और साथ ही साथ वैश्विक राजनीती का मुद्दा क्यों बन गया है पर्यावरण का अर्थ क्या है पहले इसे जाने Meaning and Definition of Environment दो शब्द है परी और आवरण परी और आवरण आवरण मतलब तो हम और आप जानते हैं धका हुआ किसी चीज के धके हुए चीज को किसी चीज से जिसको धका जाता है उसे आवरण कहते हूँ और परिकार्थ है चारों और तो चारों और जो धका हुआ है वह परी और आवरण है चारों और जो धकता है वह पर आवरण है इसपकार परियावरण से ताटपरे दूसरे शब्द civilization सब्कुछ से है जो किसी भौटिक या अमभौटिक वस्तू को चारों और तो ठोगा हुआ है किसी भौतिक या अबहौतिक वस्तुओं को चारों ओर से ढखा हुआ है तो वो पर्यावरण हो गया तो इसरा कार हम आवह स्पास जो भी देखते हैं दूर-दूर तक वो पर्यावरण का हिस्सा है तो परिधन आवरंट परियावरंट परियने चारों ओर दूसरे शब्दों में परियावरंट का अर्थ उन सभी परिस्थितियों से है उन सभी स्थितियों से है उन सभी प्रभावों से है जो किसी भी स्थान पर किसी भी जगा पर किसी भी समय मनुष्य के जीवन को प्रभावित करती है याने पर्यावरन और मनुष्य पर्यावरन और उसमें रहने वाले लोग इन दोनों के बीच में परस्पर संबंद बहुत ही गहन होता है पर्यावरन सतत रूप से मनिश्य को जीवन को प्रभावित करती है और उसी प्रकार मनिश्य का जीवन भी पर्यावरन को सतत रूप से प्रभावित कर रहा है तो इस प्रकार हम मान सकते हैं, हम समझ सकते हैं कि जो पर्यावरन जो भी है, जिस रूप में भी है उसके लिए काफी कुछ मानो सब्भिता भी जिम्मेदार है और चुकि मानो सब्भिता इस पर्यावरन के लिए इस पर्यावरन की अच्छाईयों और बुराईयों दोनों के लिए जिम्मेदार है हम थोड़ा जाने कि आखिर इनकी बुराईयां प्रयावरण की क्यों है किस हद तक उसका निराकरण किया जा सकता है और उसके निराकरण के लिए वैश्विक इस्तर पर क्या प्रयास हो रहे हैं संरक्षन कानून 1986 संरक्षन बचाय रखना परयावरण को बचाय रखने संबंधी कानून 1986 के अनुसार परयावरण के अंतरगत क्या आता है परयावरण के अंतरगत जल वाई और भूमि को तथा जल भूमि और मनुश्यों तथा अन्य प्राणियों संपत्यादी में पाय जाने वाले अंतर संबंध को परयावरण माना गया अंतर संबंध मैंने बताया मनुश्य या जो भी सजीव है उनका जो भी निजीव चीज है आसपास उससे जो अंतर संबंध है गहन संबंध है वही परयावरण है उसके अंदर जल वाई भूमि भूमि के अंतरगत आने वाली सभी चीज़ें उनके अं इंतर संबंध का अध्यान ही पर्यावरन का अंग होता है। रॉस जो एक प्रसीद राजनीती वेत्ता हैं उन्होंने कहा है कि पर्यावरन कोई भी वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। कि पर्यावरन कोई भी बाहरी शक्ति जो हमको प्रभावित करती है उसे हम पर्यावरन कहते हैं। इस प्रकार पर्यावरन से ताटपर है मनुष्य के चारों और चहुद शाओं में उन परिस्थितियों से जो उसकी क्रियाओं को प्रभावित करता है। उसे पर्यावरन कहते ह वाली सभी चीजें पर्यावरन का अंग कहलाएंगे यह हो गई पर्यावरन की परिभाशा रास के अनसार पर्यावरन प्रदूशन जो इस अध्याय के अंतरगर्द अगला बिंदु है उसमें आपको समझना होगा कि पर्यावरन के मैंने जैसा कहा अने घटक होते हैं अने एक कॉम्पोनेंट है बहुत से आयाम हैं बहु आयामी हैं और इन सभी आयामों के बीच में होने वाली क्रिया प्रतिक्रिया एक्शन रियक्शन ये सब को लेकर जो संतुलन स्थापित करन मुद्दा होता है पर्यावरन के विभिन घटकों के बीच की क्रिया प्रतिक्रियाओं का संतुलन उस पर्यावरन में ही जीव अपना जीवन अपना जीवन चक्र पूरा करता है और लेकिन संतुलन बिगड़ा तो उसके जीवन चक्र में बहुत सारी बाधाएं आ जाएंग बहुत सारी कटनाई आ जाएंगी और उस प्रकार जो पर्यावरन के विभिन कमपनेंट हैं विभिन घटक हैं उसमें से किसी घटक के कम जादा होने से या किसी प्रकार की छेड़ खानी होने से हम क्या कहते हैं परियावरन प्रदूशित हो गया, तो परियावरन विगड गया, परियावरन खराब हो गया इसके मायने क्या हैं? इसके मायने हैं कि परियावरन के जो विभिन components है उनके बीच में परसपर संतुलन होना जरूरी है परसपर संतिलन और इन परसपर संतिलन में यदि किसी घटक, किसी कॉंपोनेंट के अस्तित्त में उतार चड़ाओ आता है, किसी तरह का इंबैलेंस होता है, तो जो मानो सभिता, मानो का जो जीवन चक्र है वो प्रभावित होता है और ये दुश्प्रभाव जो है, उसको हम क्या कहेंगे, परियावरन का प्रदूशन, ये बदलाव जो है, उसे हम कहेंगे परियावरन का प्रदूशन किसी भी प्रकार के भौटिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन या किसी भी अन्य तरीके के परवर्तन जो हमारे जीवन को unwanted तरीके से, अवांचनी तरीके से प्रभावित करते हैं वो पर्यावरन प्रदूशन के तहट आते हैं मैं फिर से बता दूँ, ऐसे सभी तत्व जो undesirable हैं ऐसे सभी तत्व, पर्यावरन के ऐसे सभी तत्व, जो अवांचनी हैं unwanted हैं, undesirable हैं, जो इन घटकों के बीच के अनुपात को disturb करते हैं इन घटकों के बीच के संतिलन को बिगारते हैं उसे ही क्या कहते हैं, पर्यावरन प्रदूशन तो अब आप समझ गयोंगे अच्छी तरह कि पर्यावरन क्या है और पर्यावरन की परिभाशा क्या है परिभाशा बहु आजामी है, इसके माइने क्या है और अन्तिता पर्यावरन प्रदूशन किसे कहते हैं पर्यावरन प्रदूशन अर्थात विभिन घटकों में इसके विभिन पंपोनेंट्स हैं उसमें इम्बैलेंस होना इस इम्बैलेंस के क्या कारण है अर्थात सरल भाषा में दी बोलें तो प्रदूशन के क्या कारण है क्योंकि प्रदूशन अर्थात पर्यावरन के किसी घटक में उतार चढ़ाओ जो unwanted हो तो सरल भाशा में प्रदूशन के कारणों की और हम बढ़ते हैं आगे कि आखिर प्रदूशन के कारण क्या है किन किन कारणों से प्रदूशन होता है पहला कार्बन डायक्साइड की बढ़ती मात्रा इसका हम आगे विस्तार चद्धिन करेंगे फिलहाल हम बिंदुवार इनको समझ लें कि ये छे कारण सामान नित्या माने जाते हैं परियावरन के प्रदूशन के समाजिक प्रदूशन अलग है राजनेतिक प्रदूशन अलग है समाजिक वातावरन या प्रियावरन अलग है हम यहां बात कर रहे हैं केवल प्रियावरन प्रदूशन के और कौन्चे प्रियावरन के जो प्राकृतिक प्रियावरन है उसके प्रदूशन के हम बात कर रहे हैं तो उसमें सबसे पहला कारण है कारबन डायोकसाइड की बढ़ती मात्रा, सी ओ टू की बढ़ती मात्रा दूसरा घरेलू अपमार्जकों का प्रयोग अपमार्जक क्या है? इसको हम आगे समझेंगे पर आप याद रखें घरेलू अपमार्जक, इनका जो उपयोग बढ़ता जा रहा है तीसरा, उद्योगों में अवशिष्ट रासायनिक पदार्थों का निकास या ये उद्योगों से अवशिष्ट रासायनिक पदार्थों का निकास रासानिक प्रदार्थों का निकास ये तीसरा बिंदु है तीसरा कारण है प्रदूशन का चोथा कारण वाहित और थाथ बहने वाले वाहित मल का नदियों में गेरना बहुत अहम बिंदु है नदियां प्रदूशन का कारण स्वयम में बन चुकी है नदियों में वाहित मल का नदियों में गेरना क्योंकि नदियां प्रदूशित हो गई है क्यों क्या उसके प्रणाम क्या इसका पढ़ेंगा हम फिल्हाल अगला बिंदू जहां पहला बिंदू कार्बन डायकसाइड, दूसरा अपमार जक, तीसरा रासायनिक पदार्थों की निकासी, चोथा नदियां या मल्क, पांचवा स्वाचलित निर्वा तक छट्वा है रेडियो धर्मी पदार्थ, रेडियो धर्मी पदार्थ क्या तातपर है, रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट्स हैं, उनका उपयोग, उनका उपभोग बढ़ना और अन्तिम है कीट नाशक, कीटाणू नाशक और अपत्रण नाशक पदार्थ, ये छे कारण हैं पर्यावरन में प्रदूशन के, प्राकृतिक पर्यावरन में प्रदूशन के थोड़ा प्रयावरन से उपजित, या एक अलग से हम कुछ वर्तमान विश्व की कुछ समस्याओं की और नजर डालें जो कुछ समस्याओं हैं, जो हम विचारनी मुद्दे हैं, उन पर यदि हम तो नजर डालें तो एक बिंदु है कि जो दुनिया भर में जो कृषियोग की भूमी है, कृषियोग की भूमी कोई बढ़ नहीं रही है, बलकि घट ही रही, कोई विकास हो रहा है, मैंने पूर मे जिक्र किया, तो कृषि की भूमी बढ़ नहीं रही है, और परणाम सुरूप और जन संक्या बढ़ रही है, तो बढ़ती जन संक्या के भोजन की रिक्वायर्मेंट को पूरा करने के लिए उसमें हम क्या कर रहे हैं, उपजाओ जमीन में उर्वरक्ता लगातार कम हो रही ह उसका जो उपजाओ पन है, वो कम हो रहा है, और उसके लिए क्या कर रहे हैं, रासायनिक पदार्थों को अप्योग, ऐसे ही चरवाहों के चारे खट्म हो रहे हैं, वैसे ही मत से भंदार भी घट रहा है, क्योंकि नदियां भी प्रदुशित हो गई हैं, मल से, रासायनिक पदार्थों से आदी, जलाशे की जलराशी बहुत कम हो गई है, आप राइपुर में देखिए, इतने सारे तालाब थे किसी जमाने में, आज वहाँ पर गिन चुनकर कुछ तालाब हैं, और उनके संरक्षन की समस्या बनी हुई है, क्योंकि वे भी प्रदुशन से बहुत हो रहा है, तो इन सब के कारण क्या हुआ, प्रदुशन बढ़ गया है, खाद्यत पादन में कमी आ रही है, ये एक सोचने की बात है, क्रिशी, युक्त जमीन का घटना, जन संख्या का बढ़ना, उसी तरह यदि हम संयुक्त राश्चंक के मानो विकास रिपोर्ट पर नज स्वच्छ जल नहीं पा रही है, मैं केवल विकास शील देशों की बात कर रहा हूँ, बहुत से विकसित देशों के कुछ खेत्र ऐसे भी हैं, जहां पर अभी जल की समस्या है, लेकिन विकास शील देशों की अधि बात करें, डेवलपिंग कंट्रीज, जिसमें भारत भी ए वहाँ 66 करोड जनता को पीने के पानी उपलब्ध नहीं है पीने लायक पानी पानी भले उपलब्ध हो चाहाँ नमकिन हो गंदा हो नालीका हो लेकिन पीने लायक पानी उपलब्ध नहीं है ये दूसरी समस्या है सोचने के लिए तीसरी विचारनी बात वो है कि लगभग दो अरब चालिस करोड आबादी दो अरब चालिस करोड आबादी साफ सफाई की सुविधा से वन्चित है भारत में आज सच्छता अभियान कई वर्षों से चल रहा है शहरों को स्मार्ट सिटी बनाया जा रहा है और सच्छता अभियान के तहट कई शहरों हमने वास्तों में क्वालिटेटिव चेंज गुणात्मक परिवर्तन देखा है उनके सफाई में लेकिन जहां अंदरूनी लाकों में जाओ तो बढ़ती जनसंख्या बढ़ता घनत जनसंख्या का इसने सफाई के कारे को बड़ा दूभर बना दिया कटिन बना दिया तो दो करोड दो अरब से ज्यादा की जनसंख्या जो है दो अरब चालिस लाक वो सफाई से बंचित है और इसी वज़ा से तीस लाक से ज्यादा लोग बच्चे हर साल मरते हैं केवल इसलिए क्योंकि वो अन हाईजिनिक कंडिशन में लह रहे है वहां साफ शुत्रा नहीं है वो खित आप किसी भी शहर के आउट स्कर्ट में चले जाएं बाहरी आलाकों में तो जो जुगी जुपणियों का अपार जो विशाल काय जो रूप दिखता है आपको वहां थोड़ा अंदर जाके देखें तो बहुत ही शोचनी दुश्य रहता है निश्कर्श ये कि एक ये मुद्दा और है जो आपको सोचना है इस अध्याय को पढ़ते समय कि तीस लाख बच्चे प्रतिवर्ष मात्र सफाई की व्यवस्था ना होने के कारण प्रतिवर्ष जाते हैं मौत के शिकार हो जाते हैं ऐसे ही चौथा विचारनी बिंदू प्राकृतिक वन प्राकृतिक वन यहने जो अपने आप जो जंगल बने हैं ये जो अपने आप जो जंगल बने हैं ये हमारी जलवायू को काफी कुछ संतुलिद बनाए रखते हैं जलवायू इन हमारे जो जल चक्र को मौसम चक्र को और इन सब को एक उसका एक संतिलन बनाया रखते हैं इन ही वनों में हम जय विविर्ता पाते हैं वहां भंडार विशाल भंडार और ऐसे ही वनों की कटाई भी हो रही है तो जो अगला बिंदु जो श्मरणी है जो विचारणी है वो है वनों का पर्यावरन को बनाया रखने में संतलन बनाया रखने में उसकी महत्पूर्ण भूविका जहां एक और सब समझते हैं वहीं दूसरी और वनों की कटाई भी दिनों दिन बढ़ती जारी है ये एक सोचने वाली बात है और इस कटाई के परणाम मात्र जलवाई हुई प्रभावित नहीं हो रही है वहां रहने वाले लोग चाहे जीव जन्तु हों प्राणी हों मनुष्य हों वे भी विस्थापित हो रहे हैं वे भी विलुप्त हो रहे हैं आदी आदी जैव विवित्ता की जो हानी हो रही है जो बहुत सारे ऐसे स्पेशीज हैं जो गायब हो रहे हैं मानस पटल विश्ट पटल से जो गायब हो रहे हैं वो इसी वन कटाई का परणाम है और इसका कारण है उन परियावास्यों का विध्वन्स जो जैव प्रजातियों के मामले में संब्रिद्ध हैं जहां जैव प्रजातियां जिन वनों में जिस वातावरन में जिस परियावरन में बड़ी मात्रा में पाई जाती हैं वहीं के जंगलों की कटाई होती है क्योंकि वहां अच्छी मात्रा में लकड़ियां मिल जाती हैं काम की लकड़ियां मिल जाती हैं सोचने वाली बात है यदि हम उपर के वातावरन की बात करें वाई मंडल की यदि बात करें तो मैंने एक ओजोन लेयर का जिक्र किया था ये ओजोन लेयर में लगातार कमी हो रही है ये आप जानते हैं और इसलिए एक होल छिद्र बन रहा है वातावरण में जो बड़ा खतरनाक है जिसका आप अध्यान बायलोजी में तो किये ही होंगे इसके अलावा भूगोल में भी उसका अधस्तार सर्दिन किया होगा धर्ती के उपर के वायु मंदल में ओजोन गैस की जो मात्रा है वो लगातार कम हो रही है और इससे ओजोन परत में छेद हो गया है उस छेद का परणाम बहुत बुरा हो रहा है रेडियेशन सूरज की किरने मनिश के स्वास्त को बहुत बुरी तरफ प्रभावित कर रही है दुश प्रभावित कर रही है एक बड़ा खत्रा उद्पन हो गया ये तो हो गया वायु मंदल के मामले को लेकर एक विचारनी समस्या समुद्र की अधी बात करें तो समुद्र का प्रदूशन भी बढ़ रहा है लगातार क्योंकि समुद्र के तटवर्ती जो इलाके है वहाँ पे जो क्रिया कलाप हो रहे है जो नदियों का पानी वहाँ के मिल रहा है वो प्रदूशित पानी है चाहे वो मल से, चाहे रासानिक और द्योगों से निकला हुआ पानी और उन्ही इलाकों में जहां पे नदियां मिलती हैं, उन्ही इलाकों में घनी बसाहट है चाहे आप पलकता के हुगली नदी की बात करें, चाहे किसी भी खित्र की बात करें जहां भी नदियां समुद्र में मिल रही हैं घनी बसाहट वही हैं अर्थात जादा से जादा प्रदूशित पानी समुद्र में मिल रहा है तो यह समुद्र के बीच का इलाका चाहे प्रशांत महासागर वर्द हिंद महासागर कोई साभी समुद्र लें उसका बीच का खेतर तो अभी तिलनात्मक दिश्ट से शुद्ध है पानी लेकिन किनारे के सारे ख्षेत बहुत बड़े ख्षेत प्रदूशित हो चुके हैं और पानी की गुणवत्ता को बहुत ज्यादा प्रभावित कर रहे हैं समुद्र के वातावरन को बहुत ज्यादा प्रभावित कर रहे ह इन विचारणी बिंदुओं को पर मेरे द्वारा आपका ध्यान खीचने का उद्देश के वल यही था कि आप थोड़ा सोचें कि धर्ती के अंदर, धर्ती पर, धर्ती के उपर ये जो समस्याएं हो रही है इन समस्याओं का निराकरण किस इस्तर पर हो सकता क्या रहपूर के स्वयम के लोग केवल रहपूर का वातावरन बदल दें तो परियावरन समस्या देश की स्विलच जाएगी और क्या रहपूर के स्वयम के लोग केवल रहपूर का परियावरन बदल सकते हैं गुणात तक परिवर्तन उसमें ला सकते हैं दूसरी हो और यदि हम और बड़े पहमाने पर जाएं तो क्या भारत अकेला स्वेम ओजोन लेयर, समुद्र के प्रदूशन, जलवायू परिवर्तन में जो गिरावट आ रही है उसको रोक सकता है और थोड़े बड़े पहमाने पर जाएं तो क्या विश्व के कुछ देश मिलकर यदि सहिक्त प्रयाज भी करें तो क्या ये समस्याएं वायू मंडल की जो बहुत बड़ी समस्या है वातावरण की इसमें उचित बदलाओ ला सकते हैं नहीं ये वैश्विक समस्या है परयावरण की समस्या जहां एक और वैश्विक है इसका निराकरन भी वैश्विक ही है और थात में उसी बात को इन समस्याओं के मादधम से आपको बताना चाह रहा हूं जो मैंने पूर में कही हैं बहु आयामी समस्या इन मसलों का समाधान क इसी एक देश की सरकार नहीं कर सकती आप इससे ये भी समझ जाएंगे कि ये मसले विश्व राजनीति के पर्यावरन को नुकसान पहुंचा रहे हैं तो विश्व राजनीति का मसला इसलिए है कि हम जाने कि कौन पर्यावरन को ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा है अलग अल अलग अलग तरीके से परियावरन को नुकसान पहुंचा रहा है। यह मसला विश्व राजनीति का इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इसको रोक लगाने के उपाय की जिम्मेदारी भी ग्लोबल स्तर पर हो सकती है। किसकी है? केवल राइपुर वासियों की? केवल भारत सरकार क केवल कुछ देशों की सम्हेलित होकर या विश्व राजनीति का हिस्सा इसलिए है क्योंकि धरती के प्राकृतिक साधनों पर किसको कितना इस्तेमाल करने का अधिकार है? इसको लेकर भी जगड़ा होता है petroleum products जो धर्ती के अंदर है चाहे समुद्र की गहराई के नीचे या समाने धर्ती के अंदर उसका दोहन उसका उपयोग उसका उत्पादन इसको लेकर जो जगड़े हैं और इस पे लगने वाली रोक की आवश्यकता इसमें विश्व राजनीती आजाती है इसलिए ये जो मसले हैं विश्व राजनीती के हैं और इसलिए जवाब जो है की की पर्यावरन की समस्याओं का निराकरन कौन कर सकता है तो उसका उत्तर एक ही है विश्व और यदि विश्व इसका उत्तर है तो विश्व की राजनीती इसमें जुड़ती है और चूंकि विश्व की राजनीती इसमें जुड़ जाती है इसलिए यह विश्व राजनीती विग्यान का विश्व बन जाता है तो अब आप समझ गया होंगे उदाहरणों के माध्यम से क्या खिर यह अध्याय हमारी राजनीति विज्ञान में क्यों जोड़ा गया हूँ यह सब जितने भी मुद्दे हैं जो पांचों समस्या हैं मैंने बताई हैं यह सारे मसले गहरे राजनीतिक मसले हो गए हैं अब यह मात्र एक भागोलिक मसला या एक वायु मंडल का मसला नहीं रहा बड़ा इसके अंदर बहुत गहन राजनीति हो गई जिसका अध्यान हम आगे करेंगे